हलो स्टूडेंट आपका हमारे यूटूब चैनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो में हम क्लास 10th की वरक्षीट नंबर 33 को करेंगे तो आज का जो टॉपिक है वो यह है कि त्रिकोन मितियान उपाद देखेंगे कि 30 डिगरी पे 45 डिगरी पे और 60 डिगरी पे क्या होता है साइन, कॉस, टैन, कॉस, सैक और टैन का ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमने पिछली वरक्षीट में क्या पढ़ाता है तो हमने देखा था कि जो साइन, ए है ठीक है वो किसके बरावर होता है वन अपॉन में कॉस, एक होता है और कॉस, ए जो है वो किसके अब बरा और सैक होता है One upon में किसके? कॉस के और को सैक किसके होता है? One upon में, sign A के, ठीक है? तो ये एक दूसरे रिखके व्यूत करम होते हैं, यह हमें पता है, पिछली वीडियो में हमने देखा था, ठीक है? तो आगे देखते हैं तो आज हम देखेंगे कि अगर हमें यहाँ पर एक right angle triangle दे रखा है समकोन तरिबूज दे रखा है इसमें यह बुलाई कि जो A B है वो 1 A है B C जो है वो भी 1 A है और A C जो है वो root 2 A है ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर sin 45 की, cos 45 की और 10 45 की value निकालूँ सभी ट्रिकोन मित्य अनुपात की 45 degree पर मान निकालूँ तो हमारे पास क्या आएगा ठीक है तो आज हमें जो करना है सिर्फ हमें इनका मान याद रखना है ठीक है तो देखते हैं कौन-कौन सी value पर कौन तो सभी ट्रिकोन मित्य अनुपात का जो मान है हम इस टेवल की मतल से समझने की कोशिश करते हैं अब जैसे कि यहाँ पर हमें यहाँ दे रखने हैं कौन-कौन से हमारे ट्रिकनोमेटिक रेश होते हैं साइन, कौस, टैन, कौस, एक, सेक और कॉट ठीक है तो अब हम देखेंगे कि इसका जो मान है 0 डिगरी पर क्या होता है 30 डिगरी पर क्या होता है 45 पर 60 पर 90 पर ठीक है तो साइन थीटा जो है ठीक है उसका 0 डिगरी पर मान 0 होता है 30 डिगरी पे 1 बटे 2 45 पे 1 बटे root 2 और 60 डिगरी पे root 3 upon 2 और 90 डिगरी पे 1 होता है ठीक है अब cos theta का देखते है अब cos theta का क्या होता है just इसका opposite होता है उल्टा होता है ठीक है मतलब की जो sign का 90 पे था वो cos का 0 पे हो जाएगा जो 60 पे था वो 30 पे हो जाएगा जो 45 पे था वो 45 पी रहेगा और 30 वाला 60 पे पहुँच जाएगा और 0 वाला 90 पे पहुच जाएगा ठीक है तो जैसे कि अगर मैं यहाँ 1, 2, 3, 4, 5 यह number note कर दिया ठीक है तो sign का तो 1, 2, 3, 4, 5 था और cos का क्या हो जाएगा 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है तो इस तरीके से हम याद भी कर सकते है आसानी से अब 10 का मान देखते है अब 10 का जो होता है वो क्या होता है अभी हमने एक formula देखा था कि जो 10 है 10 theta जो है वो किसके बरावर होता है sin theta बटे में cos theta के ठीक है तो अब मैं 10 की value कर निकाल हूँ तो क्या करूँगा sin का जो 0 degree का मान है cos के 0 degree के मान से भाग कर दूँगा तो 0 बटे में 1 हमारा 0 ही होता है और 1 बटे 2 को अगर मैं इस से करूँ भाग root 3 बटे 2 से तो 2 से 2 कट जाएगा तो क्या बचेगा एक बटे root 3 यह 10 30 degree का मान आ जाएगा इसी तरीके से 10 45 का कैसे निकले दौनों को भाग करूँगा तो पूरा कट के एक बचेगा 10 60 के लिए 2 से 2 कट गया तो root 3 बटे में 1 तो root 3 हो गया और 90 पे क्या होता है एक बटे 0 तो अगर 0 से भाग करते हैं तो क्या हो जाएगा इंफिनिटी हो जाएगा ठीक है अब इसी तरीके से cosac का मान देखने कैसे करना है याद तो cosac हमारा जो होता है किसका व्यूत करम होता है sin का cosac किसके बरावर होता है 1 बटे sin के ठीक है तो sin का मान क्या है हमारे पास जीरो एक बटे दो एक बटे रूट दो रूट तीन बटे दो और एक जिसका उल्टा कर देंगे ठीक है तो जीरो था तो क्या करेंगे यहाँ पर जीरो था जीरो बटे एक है तो यह एक बटे जीरो हो गया मतलब की इंफिनिटी हो गया अब यहाँ पर एक बटे दो था, तो यह कितना जगा, दो बटे एक हो गया, यह एक बटे रूट दो था, तो रूट दो बटे एक हो गया, और यह दो बटे रूट तीन हो गया, तो इस तरीके से हम सैक का भी आत कर सकते हैं, कौट का भी आत कर सकते हैं, ठीक है, तो अब इस टेबल के अधार पर कुछ question देखते हैं तो सबसे पहले देखते हैं उधार नमबर पहला में क्या दिया गया है तो इसमें ये बोला है टेबल में दिये गए त्रिकोन मितिय अनुपातों के मान देखकर निम्द कत्न के लिए सत्ते या असत्ते लिखिए तो अभी हमने जो टेबल करी है उसके इसमें बताना है कि साइन नब्बे और कॉस सिक्स्टी दोनों का मान बरावर होता है के नहीं होता तो अभी हमने देखा है कि जो साइन नब्बे डिग्री है उसका मान क्या होता है एक होता है आप देख सकते हैं टेबल में और कॉस साथ डिगरी का मान क्या होता है एक बटे दो होता है तो एक और एक बटे दो तो बराबर हो जी नहीं सकते हैं तो हम कह सकते हैं कि साइन नब्बे बराबर नहीं होता कॉस सिक्स टीके तो आता हाई ये कथन क्या है? असत्य है, ठीक है? तब अगला उधारन देखते हैं, उधारन नमबर दूसरा, अब दूसरे उधारन में हमें ये बोला है कि X का मान ज्यात करना है, ठीक है? तो यहां पर एक हमें right angle triangle दे रखा है, ठीक है? तो कोन हमारा जो है, वो कित्य डिगर का 30 डिगरी का दिया हुआ है यहाँ पर ठीक है और यह वाली जो भुजा है जिसे करन बोलते हैं वो दे रखा है हमें 10 हमें X निकालना है तो एक्स हमारा क्या है, अगर हमारा ये koon है, तो इसके सामने वाला ये lumb हो जाएगा, ठीक है, ये lumb हो गया, और कarn हमें दिया हुआ है, तो हमें lem का मांगात करना है, तो जो भी हमने control, mithy अनुपात पड़े हैं, उसमें lump और kern किसका अनुपात होता है ठीक है, sine का होता है तो sine 30 degree पर ठीक है, बराबर हो गए X बटे 10, क्यों? क्योंकि यह होता है lump बटे में kern ही होता है, sine का अनुपात ठीक है, अभी हमने जो table किये, उसमें sine 30 degree का मान क्या होता है 30 degree कमान जो होता है वो 1 बटे 2 होता है ठीक है और X बटे 10 हमारे इसके बराबर में है तो अगर इसको मैं solve करूँ 1 बटे 2 बराबर X बटे 10 तो solve करके हमारे पास X कमान क्या आ रहा है 5 आ रहा है ठीक है तो इस तरीके से हमें इस X कमान निकाल सकते है तो आप देखते हैं अगला उधारन उधारन नमबर तीसरा तो अब उधारन नमबर तीसरा देखते हैं उधारन नमबर थर्ड में हमें क्या बोला है इसे सॉल्व करना है ठीक है तो इन सब का हमें मान टेबल में याद होना जीए पहले सबसे पहले कि 30 डिगरी पर क्या होता ह है साइन कॉस्ट एन का ठीक है अगर आपको यह टेबल याद है तो इस तरीके कोशन आप आसानी से कर सकते हैं तो पहले फर्स्ट वाला देखते हैं फर्स्ट वाले हम बोला है साइन 30 डिगरी और यहाँ जहाँ दौन साथ में लिखे हैं बीच में डॉट है या कुछ भी नहीं है तो उसका मतलब गुना होता है ठीक है तो साइन 30 डिगरी गुना 1045 डिगरी प्लस 1030 डिगरी इंटू साइन 60 डिगरी ठीक है इसका मान निकाल ला है तो सबसे पहले हम यहां टिख लेते हैं साइन 30 की वैल्यू कितन होती है एक बटे दो तो यहाँ गया एक बटे दो गुना 1045 डिगरी एक होती है ठीक है 1044 डियू एक होती है प्लस 1030 की वैल्यू कितन होती है des furry झए एक बटे रूट तीन 1 बटे रूट तीन गुना, sin 60 की value होती है, root 3 बटे 2, ठीक है, root 3 बटे 2 होती है, तो अब इसको solve करते हैं, root 3 से root 3 कर दिया, ठीक है, यह आएगा, 1 बटे 2, और ये भी 1 बटे 2, तो दोनों को solve करा, तो अब बटे 2 बटे 2, solve करके कितना आ गया, एक, तो इस पूरे का जो मान है, वो कितना आ रहा है, एक आ रहा है, अब बी वाला पार्ट भी विलकु सेम ऐसी करना है, बी वाले में हमें क्या दे रखा है, cost 30 degree, sin 45, plus sin 30 degree, और 10 30 degree, ठीक है, तो अब हमारे पास cost क्या दे रखा है cost 60 जो होता है हमारा, वो होता है, एक बटे 2, तो एक बटे 2, गुना, एक बटे root 2, जमा, sin 30 होता है, हमारा, एक बटे 2, गुना, sin 10 30 कितना होता है, एक बटे में, root 3, ठीक है, तो इसको अगर मैं solve करके लिखूं तो यह कितना हो जाएगा, एक बटे 2, root 2 हो जाएगा, प्लस इसको अगर मैं लिखना चाहूं तो अगर मैं LCM लो तो LCM कितना आएगा इसका LCM आएगा हमारा 2 root 6 आएगा ठीक है तो ये गुना हो जाएगा root 3 से और ये हो जाएगा root 2 से ठीक है तो इसको हम इतना ये भी solve करके लिख सकते हैं या फिर आप इसको इतना भी छोड़ सकते हो तो इस तरीके से हम इस question को करेंगे तो आप इस table के आधार पर कुछ question करते हैं जो कि हमें नीचे दिये गए हैं तो इस start करते हैं तो first question दिखते हैं first question में हमें बोला है नीम्न कत्नों के लिए सत्य या सत्य लिखिए हैं हमें इसमें क्या पूछा गया है true या false पूछा गया है कौन सा जो statement है वो सही है और कौन सा गलाता है तो इसको कैसे करेंगे उसके लिए सबसे पहले आपको यह table याद होनी चाहिए तो first वाले में हमें क्या दिया हुआ है first वाले में दिया हुआ है sin 60 degree equal है cos 30 degree के यह पूछा हुआ है तो sin 30, 60 degree की value देखते हैं value root 3 बटे 2 है क्या दोनों equal है हाँ यह दोनों equal है हम लिख देंगे यह true है मतलब की सत्य है अगला b part देखते है b part में क्या बोला हुआ है sin 45 degree equal to cos 45 degree तो देखते हैं table में sin 45 हमारा 1 बटे root दो होता है और cos 45 भी 1 बटे root दो होता है तो यह भी क्या हो जाएगा true हो जाएगा मतलब की सत्य हो जाएगा c वाला देखते है c वाला हमारे पास है 1060 equal to cot 60 तो 1060 हमारा होता है root 3 ठीक है root 3 और cot 60 जो होता है हमारा वो होता है 1 बटे root 3 क्या दोनों equal है यह दोनों equal नहीं है तो यह false हो जाएगा मतलब की असत्य है ठीक है अब एक और देखते है d part इसका तो d part में बोला है cosac 30 degree बराबर है cot 30 degree के तो cosac 30 degree देखते हैं कितना है cosac 30 है हमारा 2 और cot 30 degree कितना दे रखा है वो दे रखा है root 3 क्या यह दोनों equal है यह दोनों equal नहीं है तो यह भी हमारा false हो जाएगा असत्य है ठीक है तो इस तरीके से first वाला question हम solve करेंगे next question देखते है question number second अब question number second में हमें क्या बोला है समकोन तिर्बूच ABC जिसका कोन B समकोन है AB 5 cm है और angle A, C, B जो है वो 30 degree है भुजाओं BC और AC की लंबाई ग्यात कीजिए तो inner right angle triangle at B AB is 5 cm and angle A, C, B is 30 degree determine the length of the side BC and AC ठीक है तो हमें बोला है कि एक right angle triangle है यहां मैंने एक right angle triangle draw कर लिया है यह एक right angle triangle दिया हुआ है B 90 degree है तो यह हो गया हमारा A, B और C ठीक है और यह बोला है कि angle A, C, B जो है वो कितना है 30 degree दे रखा है और इसमें जो A, B है वो दे रखा 5 cm तो हमें BC length और AC length find करनी है तो यह हमारा क्या होता है अगर angle यह है तो इसके सामने वाले यह perpendicular होगा मतलब की lump होगा और यह आधार होगा base होगया और यह hypotenuse kern होगया ठीक है तो इसे solve करने के लिए हमें सबसे पहले सारे trigonometric ratio यादोने चाहिए कि sign किसका ratio होता है cos किसका होता है 10 किसका होता है तो सबसे पहले हमें यहाँ पे P दे रखा है अगर मैं B निकालो तो P और B किसका ratio होता है P और B होता है हमारा 10 का और cot का ठीक है तो अगर मैं लूँ 10 angle हमें क्या दे रखा है 30 डिगरी 10 30 जो होता है वो होता है P upon में B होता है मतलब कि P दे रखा है 5 और B हमारा CB है ठीक है जिसको मैंने X ले लिया है ठीक है CB को X ले लिया है तो अब 10 30 degree की value क्या होती है वो जो भी आपने table किये उसमें याद होनी चाहिए 10 30 की value होती है 1 upon में root 3 और यह जाए 5 upon में X तो cross multiply अगर करूँगा मैं तो X हमारा कितना आ गया 5 root 3 cm तो हमारा BC कितना हो गया BC हो गया 5 root 3 cm ठीक है तो यह हमारा BC तो आ गया अब AC निकालते हैं अब हमारे पास 30 degree का angle दिया और P दे रखा था ठीक है तो P और H किसका अनुपात होता है साइन का तो साइन 30 degree जो है वो होता है पांच बटे में AC ठीक है तो साइन 30 की value कितनी होती है 1 upon में 2 5 upon में AC cross multiply किया तो हमारा जो AC हो गया वो कितना हो गया 10 cm तो इस तरीके से हम बाकी दोनों साइड निकाल सकते हैं question no.3 देखते हैं question no.3 जो है इसमें बोला है find all the trigonometric ratio for the following triangle तो निम्न समकौन त्रिबूच के लिए सभी त्रिकोन मिती अनुपात लिखिए तो हमें यहां पर सारे जो trigonometric ratio होते हैं वो सारे find करने हैं यहां पर हमें angle दे रखा है a 45 degree और a b length दे रखी एक्स b c length x दे रखी और a c length root 2 x दे रखी है ठीक है तो हमें जो find करना है वो क्या क्या find करना है sign 45 degree ठीक है तो sign जो होता है कौन किस-किस करीश होता है वोता है perpendicular और hypothesis का ठीक है तो से यहां लिख लेते हैं पहले यह हमारा base है यह perpendicular होता है और यह hypotenuse होता है तो sign जो होता है वो था perpendicular और hypotenuse का अनुपात यह ratio ठीक है तो यह होता है हमारा b c upon में a c तो यह दे रखा है x और यह दे रखा है root 2 x तो x x कर गिया तो क्या बचा 1 upon में root 2 बचा तो sign 45 की value हमारी हो गई ठीक है अब next मैं निकालों cos 45 degree तो cos का निकालने के लिए cos किसका ratio होता है b और h का मतलब की a b का और a c का तो a b हमारा x है और a c हमारा root 2 x है तो x x कटा तो one upon में root 2 आ गया ठीक है sign निकल गया cos निकल गया अब 10 निकाल लेते हैं तो 10 45 10 होता है हमारा p और b का नुपात ठीक है मतलब की b c upon में a b तो b c हमें x दे रखा है a b हमें x दे रखा ठीक है cos 1 45 अब cos 1 जो होता है sign का reciprocal होता है ठीक है तो हमारा यह था b c upon m e c तो यह क्या हो जाएगा a c upon m e b c तो इसको लिखूंगा root 2 root 2 x upon m e x तो directly में से root 2 भी लिख सकता था root 2 upon m e 1 ठीक है जैसे कि हमारा यहां one upon में root 2 था तो इसका reciprocal करूं तो root 2 upon m e 1 आएगा तो इसी तरीके से मैं बागी निकाल लेता हूं sec 45 तो इसका directly अदर निकाल लो तो यहां था one upon में root 2 तो इसका भी हो जाएगा root 2 upon m e 1 और 10 का cot निकाल लेते हैं कॉट 45 टैन हमारा one है तो कॉट का भी क्या हो जाएगा one ही हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से हम इस type के question को solve करेंगे करेंगे